Hi winners, I hope you all are well. This side Rajeev Anand. Winners, इस वीडियो में बात करते हैं कि हमारे लिए Digital Marketing क्यों इंपॉर्टेंट है, ऐसे कौन सी चीजें हैं जिनको हम लोगों को कंप्लीट फॉलो करना चाहिए अगर हम लोग Digital Marketing सीखना चाहते हैं या अपने बिजनेस को और अपने करियर को Digital Marketing की हेल्प से ग्रो करना चाहते हैं। इस वीडियो में कुछ आपसे ऐसी चीजें शेयर करूंगा जिसको सुनने के बाद आपको भी लगेगा कि yes we need digital marketing. अगर आपका मार्केटिंग में इंटरेस्ट है तो, अगर आप लोग अपने बिजनेस को प्रमोट करना चाहते हैं या फिर आप लोग अपने करियर को ग्रो करना चाहते हैं मार्केटिंग ईरा में। सबसे पहला पॉइंट, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है अफोर्डेबल होना। अगर हम लोग मैनुअल मार्केटिंग की बात करें, ऑफलाइन मार्केटिंग की बात करें, बहुत हैवी कॉस्टिंग होती है जिसको अफोर्ड कर पाना हर कोई जिसको अफोर्ड नहीं कर पाता। लेकिन जहां पर Digital Marketing की बात आती है तो वहां पर इसका सबसे पहला फीचर, जो सबसे पहली एडवांटेज है, वो ये निकल के आती है Affordability फीचर। हर कोई इसको अफोर्ड कर सकता है। Hundred rupees, two hundred rupees per day के हिसाब से। इवन अगर आप लोग सिर्फ फेसबुक और इंस्टाग्राम को ही फॉलो करें, फेसबुक और इंस्टाग्राम से ही अपने बिजनेस को ग्रो करना चाहते हैं, तो मिनिमम फोर्टी रुपीज के बजट पर डे से आप लोग अपने बिजनेस को ग्रो कर सकते हैं। और आप एक चीज ध्यान से सोचें, अगर एक सिंपल सा बैनर भी बनवाना हो ना, और आप लोग अगर ग्राफिक डिजाइनर नहीं है, अगर आप लोग किसी ग्राफिक डिजाइनर के पास जाके एक सिंपल बैनर भी बनवाते हैं तो उसकी कॉस्ट भी वो एक घंटे के हिसाब से चार्ज करता है और नियर अबाउट दो सौ से तीन सौ रुपये वो हो जाती है। अब आप ये देखिए, दो सौ से तीन सौ रुपये में आप लोग सिर्फ एक बैनर बनवा रहे हैं, उसको प्रमोट करना तो अभी दूर की बात है। आपने गूगल से कोई भी एक पिक पिक की, कोई भी एमएस पेंट के अंदर एक सिंपल सी पिक डिजाइन की, या सिंपल सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जाकर बाय डिफॉल्ट इतनी सारी टेम्पलेट्स मिल जाती हैं फ्री में, उनमें से किसी टेम्पलेट को यूज करके आपने एक Digital Marketing की या अपने बिजनेस से रिलेटेड कोई भी एक पिक डिजाइन की और उसको थ्रू फेसबुक और इंस्टाग्राम मार्केटिंग करना स्टार्ट किया within only forty rupees per day spending के साथ। अगर ऑफलाइन मार्केटिंग की बात करो तो आप खुद देखो, न्यूज़पेपर में आप लोग टाइम टू टाइम अपने बिजनेस को प्रमोट करते हो, मैगजीन्स में कर, करते हो, ये बहुत सारे ऐसे मीडियम्स हैं। लेकिन आज हमारा जो यूथ है, आज हमारी जो ऑडियंस है, जो हमारी एग्जैक्ट टारगेट ऑडियंस है, जो हमारे कस्टमर बनेंगे, वो फेसबुक पर है, वो इंस्टाग्राम पर है, वो यूट्यूब पर है, वो ट्विटर पे है, और वो हमारे लिए अफोर्ड भी है अगर हम लोग Digital Marketing की हेल्प से अपने बिजनेस को ग्रो करें। इसी में सेकंड फीचर आता है mobile Access का।
सेवेंटी परसेंट से भी ज़्यादा लोग, आप पूरे वर्ल्ड की भी बात करो तो सेवेंटी परसेंट से भी ज़्यादा लोग आज के टाइम में मोबाइल डिवाइसेस यूज़ करते हैं और आपका टारगेट भी मोबाइल ही होना चाहिए। और Mobile Access अपने आप में digital marketing का एक बहुत बड़ा फीचर है। तीसरा, Flexibility. आपने दो तीन दिन एड रन की और आपको लगा कि आपको वो प्रॉपर नहीं आ पा रहा, वो जो आपने एक्सपेक्ट किया था कि आपको इस तरीके का बिजनेस आएगा, वो तीन चार दिन की एडवर्टाइजमेंट में नहीं आ पा रहा। आप जब मर्जी चाहें उसको चेंज कर सकते हैं, उसके बजट को चेंज कर सकते हैं, फोटोज को चेंज कर सकते हैं, वीडियोस को चेंज कर सकते हैं। फ्लेक्सिबल है। ऐसा नहीं है कि आप लोगों ने एक बार बैनर बना के कहीं पर लगा दिया किसी पोल पर, अब वो लगा ही रहेगा, वो तब तक लगा रहेगा जब तक वो खुद फटकर टूट नहीं जाता। Digital marketing में ऑनलाइन टूल की हेल्प से आप लोग इजी फ्लेक्सिबल हो, बजट फ्लेक्सिबल हो, एडवर्टाइजिंग फ्लेक्सिबल है। ये सबसे बड़ा फीचर है digital marketing का। ऐसी अगर हम लोग बात करें आगे, tracking, tracking of your records. एक आप लोग किसी भी पोल पे अगर कोई भी एक बैनर लगाते हो, आपको कैसे पता लगेगा कितने लोगों ने इस बैनर को देखा? It means offline marketing में हम लोग Tracking भी नहीं कर सकते। लेकिन अगर हम लोग digital marketing की बात करें तो देखो कितना ईजी हो जाता है ट्रैक करना। आपकी वीडियोस को किसने देखा, आपकी इमेज पर लाइक किसने किया, वीडियोस पर लाइक किसने किया, कमेंट किसने किया, शेयर किसने किया, ये हर चीज आपको पता लगने लग जाती है because of tracking features. और इसी Tracking फीचर की हेल्प से आपके जो विजिटर्स हैं वो एक ना एक दिन आपके कस्टमर्स में भी कन्वर्ट होते हैं। It's the power of digital marketing. सबसे बड़ी बात, आप जो भी फेसबुक पेज बना रहे हैं, इंस्टाग्राम प्रोफाइल बना रहे हैं, यूट्यूब चैनल बना रहे हैं, उसके Authority आपके ही पास होती है। Authority एक सबसे बड़ा फीचर है अगर आप लोग मार्केटिंग के टर्म्स में बात करो। ऑनलाइन मार्केटिंग में हम लोग जितना भी बात करें, digital marketing में Authority होना एक पावर है। क्योंकि अगर आपका यूट्यूब चैनल एक बार अच्छी जगह पर वाइड रीच में चला गया, अच्छे लेवल पर चला गया, आपके यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइबर्स अच्छे आ गए, व्यूज अच्छे आ गए आपकी वीडियोस पे, तो मोनेटाइज होने के बाद आपको जो भी अर्निंग आएगी वो सिर्फ केवल आपकी ही होगी। It's a power of digital marketing. Next, multimedia. Multimedia एक ऐसी अप्रोच है जिसमें आप लोग Multimedia चीजों को यूज करके, ग्राफिक डिजाइन को यूज करके, digital marketing की हेल्प से अपने बिजनेस को बहुत बड़े लेवल तक, जितना लेवल आप सोचते हैं उतने बड़े लेवल तक आप अपने बिजनेस को ग्रो कर सकते हैं। It's a power of digital marketing. अगर मेरे ये कुछ पॉइंट आप लोगों को अच्छे लगे हो और आप लोग भी चाहते हैं कि आप भी एक digital marketing course में जुड़ना चाहते हैं और आप लोग भी अपने करियर को ग्रो करने के लिए, अपने बिजनेस को ग्रो करने के लिए प्रॉपर digital marketing सीखना चाहते हैं, तो मैंने अपना 2021 के लिए एक कंप्लीट नया digital marketing course आप सब लोगों के लिए तैयार किया है। अगर आप लोग digital marketing सीखने में इंटरेस्टेड हैं सो do contact me. मेरी इंफॉर्मेशन आप लोगों को इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Thank you so much.